पॉवन सिंग, रवी किशन और दिनेस लाली आदो निरहुआ की हीरोईन सपना गिल जब भीडी क्रिकेटर पृत्वी शौ से आज सपना गिल की वज़े से पृत्वी शौ पर लटक रही है गिरफतारी की तलवार तो आप अगर अभी तक ये नहीं जाना है कि इन दोनों का मामला क्या है तो आप इंटरेनेट पर सर्च कर सकते हैं लेकिन फिलहाल मोटी मोटा में हम आपको ये बता देते हैं पृत्वी शौ अपने फ्रेंड्स के साथ इंज्वाई करने के लिए मुंबई के कलब में जाते हैं वहाँ पर पृत्वी शौ को सपना गिल मिलती है सपना गिल जैसे ही पृत्वी शौ को देखती हैं उनके साथ सेलफी खिचवाने की रिक्वेस्ट करती हैं प्रित्विशौ ये माल लेते हैं और फिर वो कलब में चले जाते हैं लेकिन जैसे ही कलब से बाहर आते हैं वैसे ही सपना गिल फिर रिक्वेस्ट करती हैं कि उनके फ्रेंड्स के साथ वो सेल्फी खिचवाया लेकिन यहां पर अब प्रित्विशौ मना कर देते हैं यह बात इन दोनों के बीच विवाद का कारण बनती है और फिर इनका वीडियो वाइरल हो रहा है जहां पर ये दोनों एक दूसरे से भिड़ गया है उसके बाद पृत्वी शौप पुलिस में कंप्लेंट करते हैं सपनागिल को पुलिस पकड़ के लेके जाती है और अब सपनागिल जेल से रिहा हो चुकी है अब सपनागिल ने पृत्वी शौप पर इंजाम लगाया है कि उन्होंने उनके साथ छेड़ खानी की है जिसके चलते ये दोनों का विवाद नेक्स लेवल पर चला गया है अब तलवार पित्वी शौप के गिरफतारी पर लटक रही है हो सकता है कि जल्द ही उन्हें भी गिरफतार कर लिया जाए छेड़ खानी के आरोप में तो इस रिपोर्ट पर क्या प्रतिक्रिया है आपकी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजे